Hello friends, myself Doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एडिनोमायोसिस के बारे में। एडिनोमायोसिस एक यूट्रस के अंदर होने वाली बीमारी है जो कि एक एंडोमेट्रियोसिस का ही टाइप है। एक हमारा पिछला वीडियो हमने बनाया है जिसमें एंडोमेट्रियोसिस के बारे में हमने बात की है कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, क्यों होता है, उसके क्या लक्षण हैं, उसका क्या इलाज है। आज हम एंडोमेट्रियोसिस का एक दूसरा टाइप है एडिनोमायोसिस, उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। एडिनोमायोसिस भी काफ़ी कॉमन मिलता है और महीने के दर्द से संबंधित है। तो जनरली एडिनोमायोसिस का डायग्नोसिस तब निकल के आता है जब कोई लेडी किसी डॉक्टर के पास महीने का पेन लेकर या डिसमेनोरिया की कंप्लेन लेकर जाती है और तब सोनोग्राफी में ये पता चलता है कि आपको एडिनोमायोसिस है। तब आपको ये क्वेश्चन दिमाग में आता है कि ये एडिनोमायोसिस आखिर होता क्या है। तो उस पूरे वीडियो में आज हम आपको एडिनोमायोसिस के बारे में ही बताने वाले हैं। एडिनोमायोसिस यूट्रस में होने वाली एक प्रकार की बीमारी है जो कि एंडोमेट्रियोसिस से रिलेटेड है। जो कि एंडोमेट्रियोसिस हम जानते हैं कि जो अंदर का यूट्रस का जो लेयर है जिसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं, तो जब एंडोमेट्रियम का जो टिश्यू है जिसको एंडोमेट्रियल टिश्यू बोलते हैं, ये बाहर की तरफ यानी कि बच्चेदानी के जो ट्यूब्स होती हैं उनसे निकल कर बाहर की तरफ आंतों पर, ओवरी पर या इधर-उधर कहीं जमा हो जाता है और वहीं पे ब्लीडिंग होती है और वहीं पे वो ब्लड जमा हो जाता है और आंतें उसके ऊपर आकर चिपक जाती हैं। तो ये सारा जो एनवायरनमेंट क्रिएट होता है वो बहुत पेनफुल होता है। तो ये बीमारी एंडोमेट्रियोसिस के नाम से जानते हैं। लेकिन जब ये जो महीने का जो ब्लड है और जो एंडोमेट्रियल सेल्स हैं वो बाहर ना निकल कर यूट्रस की कैविटी से बच्चेदानी के अंदर उसके दीवारों में ही शिफ्ट हो जाता है और वही कलेक्शन शुरू हो जाता है। और जो यूट्रस के ये जो मायोमेट्रियम यानी कि जो मसल्स हैं, मस्कुलर लेयर है, उसकी थिकनिंग हो जाती है, यानी कि उसका हाइपरप्लेजिया बोल सकते हैं या एक तरीके से यूँ बोलते हैं कि यूट्रस ने अपनी बॉडी बना ली है। तो इस तरीके से जब यूट्रस की मसल्स हाइपरट्रॉफिया बढ़ जाती है तो यूट्रस का लेयर का थिकनेस बहुत बढ़ जाता है और जो अंदर का जो एंडोमेट्रियम है वो भी बच्चेदानी के बाहर के लेयर्स में शिफ्ट हो जाता है। इसलिए फिर जब भी महीना आएगा तो ये बाहर के लेयर्स में भी महीने का ब्लीडिंग होने लगता है और वहाँ पे क्लॉट्स इकट्ठे हो जाते हैं और यूट्रस का स्ट्रेचिंग होता है जिसकी वजह से पेन होने लगता है। और एडिनोमायोसिस में यूट्रस का साइज़ जनरली बढ़ जाता है और उसमें जो साइज़ बढ़ता है तो उसमें जो आगे और पीछे का जो वॉल है यानी कि जो यूट्रस का एक एंटीरियर लेयर होगा, एक पोस्टीरियर यानी कि पीछे का, तो पीछे की दीवार जनरली ज़्यादा मोटी होती है आगे की दीवार की बजाय, क्योंकि जो महीने का ब्लड है और वो सारा पिछले हिस्से पे डिपॉजिट होता है। इसलिए इसमें एडिनोमायोसिस में यूट्रस की पोस्टीरियर वॉल का थिकनिंग हो जाती है, यानी कि उसकी थिकनेस बढ़ जाती है। और जब ये इतनी सारी मांसपेशियां कॉन्ट्रैक्ट होती हैं यानी कि, संकुचित होंगी, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट करके जब ब्लड को एक्सपेल आउट करती है, बाहर ब्लड को बाहर निकालती है, तो बहुत ज़्यादा सिवियर पेन होता है। ये एक प्रकार से कई किसी किसी लेडी हमें इस तरीके से भी एक्सप्लेन करती है कि उसको लेबर पेन जैसा पेन हो रहा है, यानी कि लेबर पेन भी एक तरीके से इसी तरीके का दर्द होता है कि जब यूट्रस पूरा कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कॉन्ट्रैक्ट करके बच्चे को बाहर निकालने की कोशिश करता है। एडिनोमायोसिस के अंदर भी यूट्रस की जो मांसपेशियां होती है, मसल्स होती है, वो सारी कॉन्ट्रैक्ट करके जितना ब्लड अंदर इकट्ठा है उसको बाहर निकालने की कोशिश करती है। तो जो कैविटी के अंदर यानी जो बच्चेदानी के अंदर जो ब्लड है वो तो बच्चेदानी के रास्ते से बाहर निकल के आ जाता है, लेकिन जो उसकी दीवारों में जो ये ब्लड इकट्ठा हो गया है वो कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद भी बाहर नहीं आ पाता, क्योंकि उसका कोई ड्रेनेज एरिया या उसका बाहर से कोई कनेक्शन चैनल नहीं है जिससे कि वो बाहर निकल सके। इसलिए यूट्रस में रिपीटेड क्रैम्प्स आते रहते हैं और क्रैम्प्स आने की वजह से, कॉन्ट्रैक्शन की वजह से पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो जो एडिनोमायोसिस की लेडीज़ होती हैं वो हमें सबसे पहली शिकायत यही करती है कि डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा पीरियड के अंदर दर्द होता है और ऐसा लगता है कि कुछ बच्चे बच्चा निकलने का जैसा या फिर जिसे बोलेंगे ना लेबर पेन जैसा मुझे दर्द होता है। और किसी किसी लेडी को पूरे महीने भर भी दर्द होता रहता है और ऐसी स्थिति में कई बार ब्लीडिंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है, क्लॉट्स भी निकलते हैं। तो इस तरीके से ये कि प्रमुख लक्षण है एडिनोमायोसिस का कि आपको बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होगी, पेन काफ़ी ज़्यादा होता है। किसी किसी लेडी को डिस्परियूनिया यानी कि हस्बैंड से मिलने के दौरान भी काफ़ी दर्द होता है, क्योंकि एडिनोमायोसिस एक एंडोमेट्रियोसिस का ही टाइप है और कई बार एंडोमेट्रियोसिस भी साथ में काफ़ी ज़्यादा एसोसिएटेड होता है। और जब ब्लड के क्लॉट्स बच्चेदानी के पिछले हिस्से पर जमा हो जाते हैं, यानी कि यूट्रोसेक्रल लिगामेंट्स पे भी जमा होंगे या आंतों पे जमा हो जाते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाता है। इसके अलावा किसी किसी को ब्लीडिंग ज़्यादा होने के कारण खून की कमी हो जाती है, तो उसको घबराहट, थकान, चक्कर इस तरीके की शिकायतें भी हो जाती है। और अगर एंडोमेट्रियोसिस साथ में और एसोसिएटेड है या आंतों के किसी हिस्से में फैल गया है तो उस हिस्से के सिम्टम्स भी उसे आने लगते हैं। और कई बार यूट्रस का साइज़ तीन महीने या चार महीने के बच्चे जितना बड़ा हो जाता है तो पेडू के अंदर भारीपन लगने लग जाता है और कई बार डिस्चार्ज भी बढ़ जाता है और पेन रहता है, साथ में बैकएक भी होने लग जाता है क्योंकि आसपास का एरिया सारे में सूजन आ जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जिसकी वजह से दर्द काफ़ी बढ़ जाता है। तो अब तक आपको ये बात समझ में आ गई कि आखिर एडिनोमायोसिस होता क्या है और इसके लक्षण क्या होते हैं। तो अब आप ये अपने आप से असेसमेंट कर पाएंगी कि एक्चुअली में आपको कहीं एडिनोमायोसिस की शिकायत तो नहीं है। लेकिन अगर आपके दिमाग में ये शंका है या ये सवाल पैदा हो रहा है कि क्या मुझे एडिनोमायोसिस है या नहीं है, तो आपको कैसे पता चलेगा? तो आपका सीधा सा सवाल का जवाब एक ही है कि आपको हमेशा अगर ऐसी कोई भी डाउट लगता है कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है या एडिनोमायोसिस है या कोई ओवेरियन सिस्ट या किसी भी प्रकार की कोई बीमारी लगती है कि हो सकती है, तो आपको तुरंत अपनी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। जब भी आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपकी सोनोग्राफी ज़रूर करते हैं और हम हमेशा हर वीडियो में आपको बताते हैं कि सोनोग्राफी, ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी ही करवानी चाहिए, जिससे कि यूट्रस और यूट्रस के आसपास के एरिया को बहुत ही डिटेल से, माइनर डिटेल्स के साथ देखा जा सकता है और ये एमआरआई के कंपैरेबल है और इससे एडिनोमायोसिस का भी पूरा कंप्लीट पता लगाया जा सकता है और आसपास के हिस्से में भी कहीं एंडोमेट्रियोसिस है या नहीं है वो भी अच्छे से पता चल जाता है। कोई ओवरी के अंदर गांठ या बच्चेदानी के अंदर गांठ या और कोई समस्या होगी तो साथ में वो भी पता चल जाएगी। तो सोनोग्राफी यानी कि ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी या टीवीएस से एडिनोमायोसिस के बारे में पूरी तरीके से पता लगाया जा सकता है। अब जब आपकी सोनोग्राफी हो गई है और आपके डॉक्टर ने आपको ये डायग्नोसिस दे दिया है कि आपको एडिनोमायोसिस है, तो अब क्या करें? क्योंकि सबसे बड़ा सवाल अब दिमाग में आता है कि हाय मुझे एडिनोमायोसिस है तो मेरा क्या होगा? आपका कुछ नहीं होगा, बहुत अच्छा होगा, ट्रीटमेंट बहुत हर बीमारी का अवेलेबल है। तो एडिनोमायोसिस भी ऐसे कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, उसका भी इलाज संभव है। जब हम इलाज की बात करते हैं तो मेडिकल ट्रीटमेंट आता है और सर्जिकल ट्रीटमेंट आता है। मेडिकल ट्रीटमेंट का मतलब है कि हम उसमें कुछ गोलियां और दवाइयाँ, इंजेक्शंस देकर उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर किसी किसी लेडी को अगर दवाइयाँ काम नहीं करती है तो ऑपरेशन भी बताना पड़ता है। तो जब हम दवाइयों की बात करते हैं तो उसमें सिंपल प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की गोलियां दी जाती है, जिससे कि अंदर का मांसपेशियों का लेयर का थिकनेस थोड़ा कम हो जाता है, एंडोमेट्रियम का थिकनेस कम हो जाता है, जिससे पीरियड्स की फ्रिक्वेंसी कम हो जाती है, ब्लीडिंग होना कम हो जाता है और पेन भी काफ़ी हद तक कम हो जाता है। प्रोजेस्ट्रॉन के साथ साथ एक नया प्रोजेस्ट्रॉन है, डाइनोजेस्ट करके आता है। डाइनोजेस्ट भी इसका एक टिपिकल ट्रीटमेंट है एडिनोमायोसिस के लिए। दो मिलीग्राम की गोली होती है जो मरीज़ को रेगुलर तीन से छः महीने के लिए खाने के लिए दी जाती है, जिसके बाद काफ़ी हद तक पीरियड्स के पेन को कंट्रोल किया जा सकता है, पीरियड्स के अमाउंट को यानी कि ब्लीडिंग जो हो रही है उसको कंट्रोल किया जा सकता है और कई कई पेशेंट को बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। बट ज़रूरी नहीं है कि हर पेशेंट को रिलीफ मिले। इसके अलावा प्रोजेस्ट्रॉन के इंजेक्शन्स भी लगते हैं, जिसे डिपोट इंजेक्शन्स होते हैं जो हर तीन तीन महीने में लगाए जाते हैं, डिपोट प्रोवेरा के नाम से आते हैं। और ये इंजेक्शन्स कॉन्ट्रासेप्शन के लिए यानी कि गर्भ निरोधक के रूप में भी काम में लिए जाते हैं। ये सरकारी अस्पतालों में फ्री भी लगाए जाते हैं और ये प्राइवेट में अगर आप लगवाते हैं तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते हैं, तो आप लगवा सकते हैं। हर तीन महीने में एक बार इंजेक्शन लगेगा, दवाई का असर बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन बीच-बीच में किसी-किसी पेशेंट को उसमें स्पॉटिंग होती रहती है, किसी-किसी को थोड़ा सा एब्डोमिनल क्रैम्प्स हो सकते हैं, तो किसी को सूट करता है, किसी को नहीं करता है। ये चॉइस है आपके डॉक्टर की और आपकी कि आपको गोली लेनी है, दवाइयाँ लेनी है, इंजेक्शन लेना है या आपको सर्जरी करवानी है। इसके अलावा एक इंजेक्शन और आता है जिसको ल्यूप्राइड के नाम से जानते हैं, जो हर महीने में एक बार लगता है और तीन से छः इंजेक्शन इसके लगाए जा सकते हैं। इसके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, तो बीमारी के हिसाब से और आपकी चॉइस के हिसाब से और डॉक्टर की सूझबूझ के अनुसार आप ये दवाइयाँ चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सा इंजेक्शन लगवाना है।
अब यदि आपको बहुत ज़्यादा दर्द है और आपको बहुत हैवी पीरियड्स आते हैं, आपकी फैमिली कंप्लीट हो गई है, तो आप एक प्रोजेस्ट्रॉन का आईयूसीडी यानी कि इंट्रायूटेराइन डिवाइस भी आता है, जिसको आईयूडी मिरेना के नाम से मिलता है और कुछ दूसरे ब्रांड्स भी अवेलेबल हैं जिसको लीवोनॉर्जेस्ट्रल L N G I U D बोलते हैं, यानी कि इंट्रायूटेराइन डिवाइस। इसको बच्चेदानी के अंदर फिट कर दिया जाता है और ये थोड़ी थोड़ी मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को रिलीज़ करती रहती है, जिससे कि अंदर का लेयर का थिकनेस पूरी तरीके से सूख जाता है और पीरियड्स आना धीरे धीरे बंद हो जाते हैं और अंदर का जो मायोमेट्रियम है, यूट्रस का जो मसल का लेयर का थिकनेस है, वो भी थोड़ा धीरे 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 कम हो जाता है। और एक बार फिट करने के बाद ये पाँच साल के लिए वैलिड होती है। तो ये लगभग परमानेंट ट्रीटमेंट की तरह है। इसमें बच्चेदानी निकालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको रिजल्ट बच्चेदानी निकालने जैसे ही मिलते हैं। हाँ, इसमें बीच बीच में किसी किसी पेशेंट को स्पॉटिंग होती रहती है, कई बार अमेनोरिया यानी कि पूर्णतया उसका पूरा इफेक्ट आने में तीन से छः महीने लग जाते हैं, तब तक पेशेंट को थोड़ा पेन या ब्लीडिंग हो सकती है और तीन से छः महीने के बाद भी कई बार बीच बीच में ब्लीडिंग हो सकती है। तो लेकिन फिर भी ये सर्जरी जिनको नहीं करवानी है, जो सर्जिकल ऑप्शन, सर्जिकल ट्रीटमेंट का ऑप्शन में नहीं रखना चाहते, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, L N G I U D के नाम से ये मिलता है। अब जब आपने मेडिसिन्स ले ली हैं, इंजेक्शन्स लगवा लिए हैं, आईयूडी भी आपने ट्राई कर लिया है और आपको कुछ इफेक्ट नहीं कर रहा और आपके बहुत ज़्यादा सीवियर क्रैम्प्स हैं, बहुत ज़्यादा आपको पेन आ रहा है, आप, आपका फैमिली भी कंप्लीट हो चुका है और आपकी नॉर्मल लाइफ काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, तो डेफिनेटली आपको फिर सर्जिकल ऑप्शन चुनना चाहिए। और जनरली इसमें हम आपको बच्चेदानी निकलवाने की सलाह ही देते हैं, जो कि एक परमानेंट ट्रीटमेंट है। बच्चेदानी निकालने से यानी कि यूट्रस रिमूवल ऑपरेशन या इसको हिस्टेरेक्टमी ऑपरेशन भी बोला जाता है। उसके बाद आपके पीरियड्स आना बंद हो जाएंगे और आपके सभी प्रकार के दर्द भी बंद हो जाएंगे। और जब ऑपरेशन किया जाता है तो ये भी चेक कर लिया जाता है कि आसपास के एरिया में कोई एंडोमेट्रियोसिस तो नहीं है, और कोई भी इन्वॉल्व एरिया है जो एंडोमेट्रियोसिस है तो उसको भी साथ के साथ क्लीन कर दिया जाता है, जो भी नोड्यूल्स या जो भी इन्वॉल्व एरिया है उसको निकाल दिया जाता है। कोई ब्लीडिंग नहीं होती और कोई भारीपन या और किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहती है। आजकल बच्चेदानी का ऑपरेशन यानी कि यूट्रस रिमूवल का ऑपरेशन दूरबीन से आराम से संभव है, जिसके लिए आपको अस्पताल में कोई बहुत ज़्यादा दिन तक एडमिट रहने की ज़रूरत नहीं है। एक से दो दिन के अंदर अस्पताल से छुट्टी हो जाती है। ये दो या तीन छेद बनाए जाते हैं, जिसको की होल ऑपरेशन भी बोलते हैं या उसको मिनिमल एक्सेस सर्जरी भी बोलते हैं, जिससे दूरबीन से इस छेद से दूरबीन डालकर पेट के अंदर का पूरा पिक्चर बाहर बड़े टेलीविज़न पर या स्क्रीन पर अच्छे से दिखता है और बड़ी मैग्नीफाइड व्यू में सर्जरी होती है। बहुत अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिससे कि सर्जरी बहुत आराम से परफॉर्म की जाती है। एक से डेढ़ घंटे की सर्जरी होती है, एक से दो दिन के अंदर अस्पताल में छुट्टी हो जाती है और इसमें बहुत ज़्यादा कोई परहेज़ नहीं होता। सर्जरी के बाद अपना नॉर्मल रूटीन आप फॉलो कर सकती हैं और एक हफ्ते के बाद आप काम पर वापस जा सकती हैं। तो इस तरीके से इस पूरे वीडियो में आपने देखा कि एडिनोमायोसिस क्या होता है, उसके क्या लक्षण हैं, उसका कैसे इलाज होता है और उसके क्या-क्या इलाज संभव है और मेडिकल और सर्जिकल दोनों तरह के ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं। इन सब के बाद भी, पूरा वीडियो देखने के बाद भी आपको लगता है कि आपकी क्वेरी इस वीडियो में कवर नहीं हुई है और आपके सवाल कुछ अभी बाकी रह गए हैं, तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। मैं या मेरी टीम में से कोई भी आपके सवालों के जवाब ज़रूर देंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आगे के वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।